स्वागत है आपका एक बार फिर कमाई का अड्डा में। मार्केट का हाल आपकी स्क्रीन पर रखेंगे। ऊपरी लेवल से एक बार फिर निफ्टी बैंक में प्रेशर कायम है। आ, निफ्टी सुबह से ही उसी स्तर के आसपास चौबीस सात सौ आठ सौ के बीच मंडरा रहा है। मुनाफा वसूली का दबाव आज देखने को मिला क्योंकि ग्लोबल फ्रंट पर वो सेल साइड की पोजीशंस लौटती हुई दिखाई दी थी। हमारे साथ अब मार्केट बिग वॉइस में dipan mehta जुड़ गए हैं। Dipan, good afternoon. Market of course अपनी कल नई ऊंचाई पर आया, उसके बाद मुनाफा वसूली आई तो वो होगा, लेकिन आज जो स्टार परफॉर्मर है जोमैटो, ठीक उसी से चर्चा की शुरुआत में करना चाहूँगी क्योंकि इस स्टॉक को आप काफ़ी क्लोजली ट्रैक करते आए हैं। And I think you one of the first people to say कि यहाँ पर वो ब्लिंकिट का बिजनेस पिकअप करेगा, वो अर्निंग्स को ड्राइव कर सकता है। इस क्वार्टर में ठीक वही देखने को मिला है। अब मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप किस कैंप में हैं? 270 तक जाएगा उस कैंप में, या फिर जो सीएलएसए कह रहा है कि 350 तक भी पहुंच सकता है?
या गुड आफ्टरनून हर्षदा, आपके शो पर इनवाइट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, हमारा जोमैटो का जो व्यू है, actually we have investment in Zomato also, तो हमारा अनुमान है कि ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है और हम इस स्टॉक को 10 साल तक भी होल्ड कर सकते हैं, where we can expect 15-20 times the return from the time it was listed. हमारी कॉस्ट अराउंड 74-75 है। तो अगर ये बिजनेस अपना फुल पोटेंशियल दिखाता है and management you know is following through on their ambition, तो ये एक बहुत ही बड़ा वैल्यू क्रिएटर बन सकता है। और जैसे जैसे वो प्रोग्रेस करेगा, नए नए बिजनेसेस शायद ऐड भी करेगी, जैसे कि वो डिस्ट्रिक्ट जो उन्होंने लॉन्च किया है, that is for you know going out business जो बोलते हैं। So it will keep on changing and it will keep on adding new businesses, but मेरे ख्याल से ये एक uh, लंबी रेस का घोड़ा है और आपको इसको हर क्वार्टर, हर एक दो साल पर रिव्यू uh, नहीं करना चाहिए और कोई भी टारगेट भी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि जब तक नंबर्स अच्छे आ रहे हैं, आंकड़े अच्छे आ रहे हैं और जब तक कंपनी प्रोग्रेस कर रही है, I think it will keep on adding value.
नहीं तो इस समय बट आई एम श्योर आप नंबर्स को देखते तो होंगे। इस क्वार्टर में आपको सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी? क्योंकि देखिए दो तीन चीज़ें हुई हैं। एक तो ब्लिंकिट का परफॉर्मेंस और मैनेजमेंट ने मेंशन किया भी था कि यू नो वो ज़्यादा बेहतर करेगा compare to the core business which was food delivery. And the other fact कि ये डिस्ट्रिक्ट क्या निकाल कर लाएगा, नोबडी रियली नोज। पेटीएम के इंसाइडर को एक्वायर करने की बातचीत चल रही है, उन्होंने एक्नॉलेज भी किया। So that could be you know something bigger than that they've already built. आपको इस समय क्या अच्छा लग रहा है? uh, जो डार्क स्टोर्स डबल हो रहे हैं वो, या फिर जो कंपनी कह रही है अगले पांच सालों में ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू पच्चीस, बीस, पच्चीस परसेंट आसानी से ग्रो होती हुई दिखाई देगी?
I think sustainability of growth rate से सबसे uh, महत्वपूर्ण बात है, uh, क्योंकि जब तक ये 60-70% growth rates quarter on sorry year on year maintain करता है, तब तक आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं है। ग्रोथ रेट थोड़ी कम भी हुई because of higher base rate, that also is fine. But the most important thing और सबसे इंटरेस्टिंग बात is of course the top line growth, क्योंकि जैसे जैसे टॉप लाइन ग्रोथ बढ़ेगी, lot of the profits will start to flow to the bottom line. उनकी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है that can expand multifold, और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है which is negative just now can start going into positive territory. So ये जो ग्रोथ रेट्स है उस पर आपको नजर रखनी चाहिए। They need to grow at minimum 50% plus, uh, for several, uh, years, if I would say. Uh, if our, uh, expectation और हमारा अनुमान और हमारा जो, uh, expectation about the potential of the growth is correct, this company should be able to grow in the 50% range for many years, at least 2-3 years, maybe 5 years also.
Okay, खैर ये जोमैटो पे बात हो गई। मीनवाइल अगर आप निफ्टी को देखें तो क्रैक होके अब चौबीस सात सौ दस, दैट मीन्स अब टेन डे मार्केट ट्रेजेक्टरी को सेवन फोर सेवन को क्लियरली सरेंडर कर दिया है। निफ्टी बैंक मोर लेस वहीं पर ही है, मतलब पचास साठ पॉइंट के अंतर आया हुआ, लेकिन निफ्टी ने क्लियरली टेन डे मार्केट ट्रेजेक्टरी को सरेंडर कर दिया है। दीपन, आज नमस्कार, वीरेंद्र बोल रहा हूँ। आज से एक दिन पहले ही हाँ, हमने ऑल टाइम हाई क्रिएट किया, बट सडनली आई थिंक जिन फोर्सेस को हम आज आई थिंक फील कर रहे हैं, देख रहे हैं और जिनका इम्पैक्ट है उसमें यूएस मार्केट का क्रैक एंड स्पेशली जो जापान में रेट हाइक हुआ है डेढ़ दशक के बाद, एग्जैक्टली इसका लिक्विडिटी फ्लो पे इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, कैसे रीड कर रहे हैं और क्या ये, ये इशू अभी कुछ समय परेशान करेगा हमको क्या?
देखिए, ये बड़े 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 मैक्रो क्वेश्चन है जिसका कोई सही आंसर है नहीं। ऑल आई कैन से इज कि मार्केट कितना बढ़ गया है उसकी वजन के हिसाब से ही करेक्शन आ सकती है। कितने महीनों से करेक्शन ही नहीं आई है। Even on adverse news the market is absorbing the adverse news on going ahead, जैसे कि इलेक्शन रिजल्ट डे और फिर बजट के बजट डे ऑल्सो। तो you know it's a technical of the market are important, so any point of time a correction can come. मेरे ख्याल से आई थिंक इस अर्निंग सीजन में ऐसी कोई खास ट्रिगर नहीं है, और जो ऑटोमोबाइल के नंबर्स आंकड़े आए वो भी थोड़े, अ, डिसअपॉइंटिंग रहे हैं। और we are seeing a flood of IPOs and QIPs. I think, uh, वो धीरे-धीरे जो जिस हिसाब से प्राइमरी मार्केट में पैसा, अ, जा रहा है, डेफिनेटली, अ, सेकेंडरी मार्केट पर इसका नेगेटिव असर आ सकता है। और हर तेजी के मार्केट में ऐसा ही होता है, जैसे हमने देखा था पिछली तेजी में विच वाज फ्रॉम 2004 2007, वो रिलायंस पावर का जो आईपीओ आया था वहां पर टॉप बन गया था। I am not saying that we have created a top in this market, but जैसे जैसे मार्केट बढ़ता है more and more companies are coming with IPOs. And अगर आप हफ्ते में दो तीन हजार करोड़, अ, आईपीओ आ रहे थे, अब आईपीओ और क्यूआईपी मिला के 20,000 करोड़ भी आ सकते हैं। और इतनी ज़्यादा फ्लोज नहीं है when you add SIP and mutual fund inflows. और अगर एफआई की सेलिंग आज आ जाती जैसे आज हमने देखा, तो इमीडिएटली जो लिक्विडिटी की जो जो बेनिफिट है, लिक्विडिटी का जो एडवांटेज है, उसका जो फोर्स है, वो कम हो सकता है। और दूसरी बात ये भी है कि जैसे मार्केट बढ़ता है, it requires more and more liquidity at higher and higher level because valuations and actual values also have gone up. So I think it is जो करेक्शन हम देख रहे हैं, whether it goes deeper or not, only time will tell. But I always having keeping a cautious view on the market. तो लिक्विडिटी अगर टर्न हो जाती है, उसका सेंटिमेंट पर असर आ सकता है और साथ में एफआई की सेलिंग आ जाती है, कोई पॉजिटिव ट्रिगर भी नहीं रहता है, then you could have a serious correction. By serious correction, I mean 10-15% correction from the top of 25,000 Nifty.
But Dipan, ये एक बार जरा डायरेक्टर साहब H D F C bank का चार्ट लेके आइए। डे हाई सोलह सौ छियासठ पे ट्रेड कर रहे हैं। हाँ, ये थोड़ा स्टेबल है, आज डे हाई पर है। ये H D F C bank जो कि निफ्टी बैंक की अगर मैं पैरेलली अलाइन करूँ दीपन जी, तो शायद से सबसे बड़ा अंडर परफॉर्मर रहा लार्ज कैप प्राइवेट बैंक्स में। बट एट 1660 क्या ये सेटल डाउन हो रहा है क्या? इस बात की गुंजाइश लग रही है आपको for a long term prospective ये प्राइस 1660?
देखिए, प्रॉब्लम ये है कि सबके पोर्टफोलियो में HDFC bank है। So it is, uh, you know, we are all remaining invested in HDFC Bank.
हाँ।
It has been a great value creator, uh, लेकिन stock has gone nowhere. और मेरे ख्याल से कब टर्न होगा, कैसे टर्न होगा, डिफिकल्ट टू से। बट पिछले दो क्वार्टर्स में बैंकिंग सेक्टर पर काफी negative, I would say disappointments आई, not negative but disappointments आई है। जो उनके प्री प्रोविजनिंग प्रॉफिट्स है, the industry as a whole is not able to grow the pre provisioning profits. और पीएसयू बैंक को अभी भी फायदा मिल रहा है on lower provisioning of NPAs, लेकिन ये जो बेनिफिट था, ये जो बेस इफेक्ट था, it has turned adverse for private sector banks including HDFC Bank. तो मेरे ख्याल से आपको बैंकिंग में न्यूट्रल हो जाना चाहिए इंक्लूडिंग HDFC Bank. और uh, एक दो क्वार्टर देखिए, आई थिंक दैट बैंक्स में ट्रिगर जब भी आएगा, जब भी RBI also starts to look at reducing the interest rates और ड्रास्टिकली इंप्रूविंग द लिक्विडिटी। और ये जो प्रेशर है on deposit and deposit rates, जब तक ये प्रेशर कम नहीं होता है for the banking sector as a whole, till then I think bank numbers will not be that impressive.
Okay, तो ये इनफैक्ट निफ्टी बैंक पर एक व्यू। दीपन, मैं आपकी राय ऑटो पर लेना चाहूँगी और स्पेशली टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के नंबर्स में एब्सोल्युटली कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्यू वन बहुत स्ट्रॉन्ग था, लेकिन द वेरी फैक्ट कि कंपनी कहती है कि डिमांड एनवायरनमेंट थोड़ा सा कॉशियस है, फेस्टिव सीजन के बाद ही डिमांड बढ़ेगी, ईवी सेल सेकेंड हाफ में ही बढ़ती हुई दिखाई देगी, आ, क्या इसको लेकर आप चिंतित हैं? क्या ये स्टॉक जो हज़ार के ऊपर यू नो अब कंफर्टेबल हो गया था, एक डीपर करेक्शन की तरफ जा सकता है इस कमेंट्री पे?
Yeah, Harshita, I think entire auto industry can go in for a correction. It may underperform for a few months, maybe two, three quarters also or so. But ये long term growth story है और I'm not, uh, you know, if you're a long term investor, then I would prefer to remain invested. लेकिन टाटा मोटर्स से बढ़िया लग रहा है I think M&M and Maruti, क्योंकि टाटा मोटर्स की जो सबसे बड़ी इंजन है दैट इज JLR, और JLR इतना कॉम्प्लिकेटेड बिजनेस है, इतना इतनी कॉम्प्लिकेटेड कंपनी है and there are so many moving parts कि यहाँ पर कभी भी डिसअपॉइंटमेंट आ सकता है और valuations have become very rich when it comes to Tata Motors. यानी हमने पिछले ही सुना था कि that's value is gone up beyond General Motors also. And उसका मेन एडवांटेज ये है कि JLR जो ओवरसीज बिजनेस है, if it was listed outside of India, it would P multiple would be six, seven times or so. But because it is listed in India, it is having a P multiple which is three or four times the global averages. So I don't think that यहाँ पर इतना इतनी ज़्यादा स्कोप है या प्ले है. लेकिन I have been proven wrong in Tata Motors. I was negative on the stock even a few months earlier, and the stock has done rallied impressively. But as I said, I think पूरी ऑटो इंडस्ट्री पर थोड़ा आपको um, कॉशियस हो जाना चाहिए. Volumes are certainly uh, coming under pressure और स्टॉक uh, बढ़ रहा है डीलर्स के पास में, डिस्काउंटिंग बढ़ रही है. So if you brace yourself for two, three weak quarters, then perhaps you may remain invested. लेकिन फ्रेश इन्वेस्टमेंट तो इस लेवल पर करना नहीं चाहिए.
जी हाँ, और आपको बहुत सारी इंस्टाग्राम पे, सोशल मीडिया पे स्लाइड्स मिल जाएंगी कि ऑटो कंपनियां स्पेशली एसयूवी सेगमेंट में कितने कितने डिस्काउंट्स ऑफर कर रही हैं, सब्सटेंशियल डिस्काउंट्स हैं। और दीपन जी की ये बात आई थिंक इस बात को बिल्कुल सही तरीके से बयां करते हैं। But now coming back to I think that again space, वही दीपन जी स्पेस जिस पे हम कुछ देर पहले बात करते हैं जोमेटो पे। हालांकि उस दिन मतलब आपके कन्विक्शन को सलामी देनी पड़ेगी जोमेटो पे, आपका कन्विक्शन अभी भी परसिस्ट करता है। बट कुछ और स्टॉक्स अगर आप देखें अच्छा कर रहे हैं। लुक एट जुबिलेंट। अब वेस्ट लाइफ ने इस आ, इस सेगमेंट पे अपना लोहा मनवाया हुआ था, लेकिन अब थोड़ा सा वहाँ भी इश्यूज हैं, बट इस बार जुबिलेंट की रिकवरी काफ़ी अच्छी खासी है। जुबिलेंट पे आपका टेक क्या है इस वक्त दीपन जी?
देखिए, on the whole I think जो QSR में देखा है हमने, that is a bit of a stress is there in the entire industry. But ये लॉन्ग टर्म फंडामेंटल्स अच्छे इस पूरे सेक्टर के। Jubilant, Westlife, Devyani, Sapphire, I think उनका जो रनवे फॉर ग्रोथ है वो बहुत ही बढ़िया है और they are going to penetrate slowly slowly into the tier two, tier three towns, going to go more and more deeper into all the new highways which are getting created. वहां पर उनकी outlets होगी in between, uh, you know, at petrol pumps and uh, in between two destinations. तो उनकी रनवे, ग्रोथ रनवे बहुत ही बढ़िया है।
और ग्रेजुअली इंडियन टेस्ट भी चेंज हो रहे हैं। They prefer western food, they are preferring quick fast food in a clean environment. So there are certainly certain long term macro positive trends. लेकिन valuations also are pretty rich for this industry. तो मेरे ख्याल से at corrections all of these companies look quite interesting, be it Jubilant FoodWorks. लेकिन हमारी सबसे favourite company, again disclosure, we and our clients are invested, is Devyani Foods. If you look at Devyani compared to all the other QSR, पिछले तीन चार साल में उन्होंने बहुत ही अच्छा प्रोग्रेस किया है and they delivered best in class earnings. उनकी जो ग्रोथ रेट्स है, उनकी जो स्ट्रेटजी है, that also I think is quite impressive. And उनका पूरा का पूरा focus is not only on a single brand, but they have two three brands which they are working with, and there's scope to increase the number of brands also in their plate.
हम्म। अच्छा दीपन जी, पॉसिबली आपसे आखिरी प्रश्न, प्राइस वाइज केमिकल में लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, मतलब इनफैक्ट इस मंच पे भी बात काफ़ी फंड मैनेजर से हमारी हुई। आपने कोई केमिकल स्टॉक लिया था या लिया है अभी?
नहीं, देखिए मैंने पिछले कुछ हफ्तों में या कुछ महीनों में कुछ भी नहीं नया लिया है। एज आई सेड, हमारा व्यू कॉशियस था, तो we are trying to increase our cash levels. लेकिन agrochemicals looks very interesting a space. और हाल ही में आपने डिस्कस किया था इंसेक्ट धानुका एग्रीटेक, आपके शो पे मैं मैंने सुन रहा था। I think that's a very interesting company, again a company which we are tracking very closely and we may make an investment as a measure of disclosure. तो ये एक बहुत ही बड़े आउट परफॉर्मर एग्रोकेमिकल स्टॉक है। Even when the season is bad, this company has been able to just about manage its growth rates or keep the momentum going. और एग्रेसिव मैनेजमेंट है, बहुत ही uh, माने अच्छे प्रोडक्ट्स है which keep on increasing as they tie up with more and more global MNCs. और देखिए इस बार तो मानसून बहुत ही अच्छा है और उसकी वजह से कंपनी की डिमांड, कंपनी के प्रोडक्ट्स की डिमांड अच्छी रहेगी। वैल्यूएशंस भी रीजनेबल है, it's been a great value create, it's been a multi bagger. पर मेरे ख्याल से I think there is still some scope for out performance when it comes to Dhanuka Agritech. तो ये पूरा agrochemical sector, I think we like all the companies. Dhanuka है, पीआई इंडस्ट्रीज है, uh, फिर इंसेक्टिसाइड्स इंडिया है, कोरोमंडल इंटरनेशनल है जो फर्टिलाइजर कंपनी है, फिर पैरादीप फॉस्फेट्स है। I think all of these companies, you look at the results which have come through and you will be very impressed with the results which come for the September quarter as well. तो इस जो पूरा एग्रोकेमिकल फर्टिलाइजर सेक्टर है वहां पर आपको शायद ओवरवेट हो जाना चाहिए। देखिए दीपक फर्टिलाइजर के भी बहुत बड़े नंबर्स आ गए हैं। So that's the sector I think we want to be overweight on and want to focus on and maybe buy in a correction.
ओके, धानुका वाकई क्या स्ट्रॉन्ग प्राइस परफॉर्मेंस है और मेरे ख्याल से ये आ, लास्ट एक साल में छः सौ दस रुपये से एटीन ट्वेंटी, आई मीन लगभग लगभग तीन गुना। दीपन, बहुत बहुत शुक्रिया आप इस कार्यक्रम में शामिल हुए, सभी स्टॉक्स पे, इंडस्ट्रीज पे अपना मार्केट्स पर व्यू शेयर किया एंड uh, बहुत अच्छी अगर आप देखें ये धनुका पे आपके आपके कमेंट्स थे and have a nice weekend sir. बहुत बहुत शुक्रिया इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इट्स टू फोर सेवन टू सिक्स और बैंक निफ्टी का डैमेज फिर भी कंट्रोल था, बट निफ्टी बैंक सॉरी।